बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से कल से इंटरमीडिएट की परीक्षा शुरू हो रही है। इसको लेकर अधिकारियों ने कमर कस ली है। भागलपुर जिले में 50 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इन केंद्रों में उनचालीस हजार चार सौ तिरानवे परीक्षार्थी शामिल होंगे। इनमें से बीस हजार सात सौ अठारह छात्र व अठारह हजार सात सौ पचहत्तर छात्राएं शामिल होंगी। शहर में तीस, नवगछिया में छह, नाथनगर में चार, कहलगांव में छह और सबौर में चार केंद्र बनाए गए। इसमें से चार परीक्षा केंद्र आदर्श परीक्षा केंद्र हैं। केंद्रों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम रहेंगे। दो बार परीक्षार्थियों की जांच होगी, मजिस्ट्रेट की तैनाती रहेगी, सीसीटीवी कैमरों की निगरानी में परीक्षा होगी। इस बार परीक्षार्थी केंद्र में 10 मिनट भी देर होंगे तो उन्हें केंद्र में प्रवेश नहीं मिलेगा। वहीं परीक्षार्थियों को कुछ सहूलियत भी दी गई है। दरअसल इस बार परीक्षार्थियों को जूता मोजा पहनने दिया जाएगा। जिला शिक्षा पदाधिकारी संजय कुमार ने परीक्षा केंद्रों का निरीक्षण किया। उन्होंने कहा कि सारी तैयारियां कर ली गई हैं, कदाचार मुक्त परीक्षा संपन्न कराई जाएगी। केंद्र में देरी से पहुंचने पर प्रवेश नहीं मिलेगा।
कहा से कि बच्चों के एडमिट कार्ड में भी अंकित है समय, उस समय के बाद अर्थात नौ बजे, नौ बजे के बाद कोई बच्चे ऐसे कि विद्यालय आएंगे तो उनके लिए ऐसे कि गेट बंद हो जाएंगे।
कितने सेंटर हैं सर?
टोटल पचास सेंटर हैं भागलपुर जिले में।
आदर्श केंद्र सर?
आदर्श केंद्र चार, चार है जो केवल है से कि गर्ल्स बच्चियों के लिए।
आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर प्रशासनिक महकमे में भारी फेरबदल किया गया है। भागलपुर जिले के लगभग सभी थानेदार को दूसरे जिले में पोस्टिंग कर दी गई। तीन साल से कम समय भागलपुर जिले में बिताने वाले थानेदारों को डीआईजी कार्यालय में प्रतिनियुक्ति कर दी गई। देर शाम भागलपुर समाहरणालय परिसर स्थित समीक्षा भवन में सीनियर एसपी आनंद कुमार ने सभी थानेदार और इंस्पेक्टर स्तर के अधिकारियों के साथ बैठक की और आगे की रणनीति पर विचार विमर्श किया। इस दौरान सीनियर एसपी ने बताया कि भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देश पर लोकसभा चुनाव को देखते हुए व्यापक पैमाने पर फेरबदल किया गया है। भागलपुर के सभी थानेदारों को दूसरे जिले में भेज दिया गया और दूसरे जिले से भी काफी संख्या में दरोगा और इंस्पेक्टर भागलपुर आ रहे हैं, जिनकी पोस्टिंग थानेदार के रूप में की जाएगी। एक साथ इतने बड़े फेरबदल के बाद प्रशासनिक महकमे में खलबली मची हुई है।
क्या प्रश्न है?
सर आज पहले तो मीटिंग किस चीज़ की थी, इसको लेकर के?
मीटिंग सभी थानाध्यक्ष और इसमें सभी अपर थानाध्यक्ष के साथ बैठक थी और बड़े पैमाने पर यहाँ पे इंस्पेक्टर्स और सब इंस्पेक्टर जो कि थानाध्यक्ष के पद पे पदस्थापित थे, उनका स्थानांतरण हुआ है, तो उस संदर्भ में भी एक ही बैठक थी और इन लोगों ने पिछले एक साल में बहुत अच्छा काम किया है, चाहे वो अपराध नियंत्रण के क्षेत्र में हो, अपराध के उद्भेदन के क्षेत्र में हो या विधि व्यवस्था संधारण के क्षेत्र में हो। और आज एक मीटिंग भी हुई थी वहाँ पुलिस मुख्यालय स्तर पे, उसमें भी जो भी दिशा निर्देश दिए गए थे।
जो बिहार पुलिस का मोटो है जनसेवा, तो उसमें कुछ एक्शनेबल पॉइंट्स थे। एक एक अड़तीस बिंदुओं पर, एक एक बिंदुओं पर विस्तार में सभी थानाध्यक्ष और उनके जितने कनीय पदाधिकारीगण हैं उनको बताया गया और उसमें उनको टारगेट्स भी दिए गए कि हम लोगों को ये सारे बिंदुओं पर काम करना है और अगले दो माह में लगातार इस पर काम करते हुए अच्छा रिजल्ट हासिल करना है।
सर कुछ अधिकारियों का भी तबादला यहाँ से हुआ है।
हाँ, कई पदाधिकारियों, सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर में बड़े पैमाने पर तबादला हुआ है दूसरे जिलों में और दूसरे जिलों से भी बहुत बड़ी संख्या में पदाधिकारी Bhagalpur Police को ज्वाइन कर रहे हैं। और ये जिनका भी टर्म पूर्ण हो गया था या माननीय भारतीय निर्वाचन आयोग के जो मानक है उसके अनुसार स्थानांतरण हुआ है, तो यहाँ से लोग प्रस्थान कर रहे हैं। बाकी जिलों से भी लोग यहाँ पे पदाधिकारीगण आके ज्वाइन कर रहे हैं और उनको फिर नया दायित्व सौंपा जाएगा।
सभी थानाध्यक्ष को क्लोज कर दिया गया है।
ज़्यादातर थानाध्यक्ष को क्लोज कर दिया गया है और चूँकि उनका स्थानांतरण हो गया है, वो लोग अपने जो भी जिन जिलों में उनकी उनका पदस्थापन हुआ है उस जिलों में प्रस्थान करेंगे।
रेलवे में जमीन के बदले नौकरी देने के मामले में ईडी की कार्रवाई लगातार जारी है। लैंड फॉर जॉब मामले में लालू यादव और तेजस्वी यादव पर ईडी लगातार शिकंजा कस रही है। सोमवार को लालू यादव तो मंगलवार को तेजस्वी यादव से ईडी ने घंटों पूछताछ की। इस पूरे स्कैम में तेजस्वी की भूमिका को लेकर काफी अलग अलग सवाल खड़े हो रहे हैं। मामले में जदयू के बड़बोले विधायक गोपाल मंडल ने तेजस्वी यादव का समर्थन करते हुए कार्रवाई पर आपत्ति जताई है। गोपाल मंडल ने कहा कि जिस समय जमीन के बदले लालू यादव ने नौकरी दी होगी उस समय तेजस्वी छोटा था, हॉस्टल में था, उसको तो झूठ का फंसाया जा रहा है। तेजस्वी बिल्कुल निर्दोष है। मीसा भारती और सब बच्चा निर्दोष है। लालू राबड़ी दोषी हो सकते हैं, उनके बच्चे नहीं हो सकते। जो जमीन देकर नौकरी लिया उससे भी पूछताछ करनी चाहिए। हमको अभी कोई देने आएगा कि पांच करोड़ रख लीजिए, एक मिनट भी देरी करेंगे क्या? रख ही लेंगे ना। लक्ष्मी आएगा तो लेंगे ही, ईडी पूछे या कोई पूछे। झारखंड में भी हेमंत सोरेन की गलती नहीं है, वहां भी शिबू सोरेन ने घोटाला किया है। ईडी जाकर पूछे उस बुढ़े से।
तेजस्वी पर जो ईडी ने ताना कस रहा है या पूछ रहा है, जिस टाइम में जमीन के एवज में नौकरी दिया हो लालू यादव ने, उस टाइम तो बहुत छोटा था, हॉस्टल में पढ़ता था, तो उसको झूठो न बजरा रहे हैं। ये नहीं करना चाहिएगा। तेजस्वी बिल्कुल इनोसेंट है, निर्दोष है, कोई भी बच्चा निर्दोष है, सब बच्चा निर्दोष है, चाहे मीसा भारती हो जो भी हो, दोषी हो सकते हैं लालू जी राबड़ी जी, लेकिन उनके बाल बच्चे दोषी नहीं हो सकते हैं।
उनके नाम पर जमीन लिया गया था।
अरे उनके नाम पर लिया तो उनके बाप ने दिया, और उसको भी दी पूछे जो जमीन दे के नौकरी लिया, उसको पूछबे नहीं करता है। हमको कोई अभी देने के लिए आएगा, ले लीजिए पाँच करोड़ रख लीजिए, एक मिनट देरी करेंगे, रखिए लेंगे ना, रख लेंगे। कोई देने के लिए आएगा लक्ष्मी तो ले लेंगे नहीं। ईडी पूछे कि कोई पूछे,
है।
देखिए, झारखंड के जहाँ तक सवाल है, मैं तो बिहार पर बात करता हूँ, झारखंड में क्या होता है नहीं होता है, हम क्या बोलेंगे।
छत्तीस लाख रुपए उनके
अरे अभी भी कहते हैं जो कुछ गलती किया हो झारखंड में, शिबू सोरेन ने गलती किया होगा, ये गलती नहीं किया होगा। ये मुख्यमंत्री जो है वर्तमान में हेमंत सोरेन, ये गलती नहीं किया होगा, शिबू सोरेन ने गलती किया होगा।
हेमंत सोरेन।
वह गलती को ढो रहा है शिबू सोरेन। शिबू पूछिए नहीं जाके, पूछे ईडी जाके बुढ़वा को।
भागलपुर के बच्चे अपनी प्रतिभा से मेडल हासिल कर देश भर में जिला व राज्य का नाम रोशन कर रहे हैं। पटना में आयोजित जूनियर व सब जूनियर प्रतियोगिता में भागलपुर किलकारी के बच्चों ने गोल्ड व सिल्वर मेडल हासिल किया है। बुधवार को भागलपुर के शिक्षा पदाधिकारी संजय कुमार ने किलकारी का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान किलकारी के बच्चों के द्वारा बनाई गई आकर्षक मंजूषा पेंटिंग और मूर्ति किलकारी के बच्चों के द्वारा डीईओ को भेंट की गई। जिला शिक्षा पदाधिकारी ने बताया कि कला और खेल में रुचि रखने वाले बच्चों के लिए किलकारी संस्थान उनकी प्रतिभा को निखारने का काम कर रही है। वहीं पटना से मेडल जीत कर आए बच्चों के लिए डीईओ संजय कुमार ने कहा कि जो बच्चे गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल जीत कर आए हैं वैसे बच्चे बधाई के पात्र हैं। साथ ही किलकारी भवन में क्या क्या चीज की सुविधा होनी चाहिए उस सुविधा को जल्द ही मुहैया कराया जाएगा ताकि बच्चों को किसी तरह की कोई परेशानी ना हो और आगे भी बच्चे पदक जीत कर आए और भागलपुर का नाम रोशन करें।
क्या है और क्या कुछ आज था?
ये पटना में जूनियर और सब जूनियर प्रतियोगिता थी, उसमें हमारे यहाँ से कि भागलपुर के किलकारी के बच्चे गए थे। टोटल पंद्रह बच्चों ने पटना में गोल्ड और है से कि सिल्वर जीत करके आए हैं। और इन बच्चों से मिलना, उनका उत्साह वर्धन करना और किलकारी में और क्या आवश्यकता है उसी को हम लोग ऐसे कि देखने के लिए यहाँ पर आए थे।
किलकारी के बच्चे काफ़ी आगे बढ़ रहे हैं सर।
आ, सीधी सी बात है, जो मेहनत करेगा वो आगे बढ़ेगा।
किलकारी के प्रदर्शन से, बच्चों के प्रदर्शन से सर खुश हैं?
हाँ, काफ़ी खुश हैं। और ऐसे कि भागलपुर के अन्य लोग, अन्य गार्जियन जिन जिनके बच्चे खेलकूद की प्रतियोगिता में या ऐसे कि पेंटिंग में या मूर्ति कला में जो अपनी प्रतिभा को निखारना चाहते हैं, उनका स्वागत है। किलकारी आए, उनके बच्चों का ऐसे कि यहाँ पर काफ़ी विकास होगा।
भागलपुर में बिहार सरकार कृषि विभाग द्वारा दो दिवसीय जिला स्तरीय कृषि यंत्रीकरण मेले का बुधवार को समापन हो गया। मेले में कृषि से संबंधित यंत्रों की प्रदर्शनी लगाई गई, साथ ही इसकी बिक्री भी की गई। वहीं कृषि विभाग के पदाधिकारी अनिल कुमार यादव ने बताया कि इस यंत्रीकरण मेले में किसानों को कम से कम सब्सिडी पर यंत्रों को उपलब्ध कराया जा रहा है, जिससे किसान सुगमता पूर्वक किसानी कर अपनी आय को बढ़ा सके। वहीं दो दिवसीय जिला स्तरीय कृषि यांत्रिक मेले में कृषि विभाग के दर्जनों पदाधिकारी व सैकड़ों किसान मौजूद थे।
दो दिवसीय कृषि यांत्रिकरण मेला लगाया गया था ज़िले में, भागलपुर ज़िले में। उसमें अड़तालीस तरह के कृषि यंत्रों के लिए लोगों ने आवेदन किया था। उन सबको हम लोग परमिट दिए थे, पाँच सौ तिरपन परमिट दिया गया था और उसके विरुद्ध परचेज किए गए हैं, जिसमें सभी तरह के कृषि यंत्र शामिल हैं और छोटे से बड़े बड़े यंत्रों में रीपर कम्बाइंडर है, रीपर है, रोटावेटर, कल्टीवेटर और वीडिंग मशीन, फिर और भी जितने यंत्र लोग पंप सेट, लपेटा पाइप, सभी तरह के यंत्रों पर सब्सिडी है, नेपसेक स्प्रेयर, तो चाहे वो जुताई के हो, कटाई के हो, बुआई के हो, सभी में के यंत्रों पर सब्सिडी के अनुसार आवेदन दिया गया और परचेज कर रहे हैं किसान। आज अंतिम दिन है, लेकिन मेला इस अवसर पर इसलिए लगाया जाता है ताकि किसान एक दूसरे को देख सके और वहाँ बार्गेन कर सके कि भाई वो यदि उतने में दे रहा है, दूसरे यंत्र कितने में हैं, और एक जगह उनको सभी तरह के कृषि यंत्र सही कीमत पर मिल जाती है, दिखाई देती है और एक दूसरे से तुलना करके लोग बेहतर उत्पाद कौन सा है उसके लिए वो सिलेक्शन कर पाते हैं।
जन सरोकार के लिए काम कर रही मां आनंदी संस्था की ओर से आज सिकंदरपुर स्थित अपने कार्यालय में पीरपैंती निवासी विनोद कुमार मंडल की बेटी की शादी के लिए संस्था की ओर से सहयोग किया गया। बता दें कि मां आनंदी संस्था की ओर से गरीब जरूरतमंदों को बेटी की शादी में हमेशा सहयोग किया जाता है। मां आनंदी संस्था की फाउंडर प्रिया सोनी ने बताया कि संस्था की ओर से शादी में सहयोग करने का सिलसिला इस साल भी शुरुआत हो गई है, आगे भी सहयोग का यह सिलसिला चलता रहेगा। संस्था की ओर से यथासंभव गरीबों, निःसहाय और जरूरतमंदों को सहयोग प्रदान किया जाता है।
हम सभी महानंदी संस्था के सदस्यों के द्वारा वैवाहिक कार्यक्रम हेतु विनोद कुमार मंडल जी की पुत्री, जो कि ये पीरपैती के रहने वाले हैं, तो उनके शादी हेतु आज संस्था के सदस्यों के द्वारा सहयोग प्रदान किया गया और हम सभी के लिए काफ़ी सौभाग्य की बात है जो आज हमें यह पुनीत अवसर प्राप्त हुआ है। और यह वैवाहिक क्षण जो होते हैं एक पिता, पुत्री एवं परिवार के लिए बहुत ही भावुक क्षण होता है और जितना पुत्री के लिए यह कष्टदायक होता है उतना ही परिवारजनों के लिए भी होता है। और आज लोग अपने शान शौकत के लिए बढ़ाने के लिए लोग लाखों करोड़ों रुपए खर्च करते हैं सिर्फ साज सजावट के लिए। तो मैं उन सभी को कहना चाहती हूँ, एक छोटा सा अंश यदि वह इसका ऐसे जगहों पे दे जहाँ बहुत ज़रूरी है, तो मुझे नहीं लगता है जो किसी भी पुत्री के जो बेटी होती है उनके परिवारजनों को जो है अपना सामान गिरवी रखना पड़ेगा या फिर भूखे रहना पड़ेगा या जा कर के चुपचाप भ्रूण हत्या करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें यदि समाज के एक एक लोग जागरूक हो जाते हैं तो ये सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। और और ये जो पिता, ये पिता जो होते हैं वो कन्यादान करते हैं। ये कन्यादान नहीं होता है, ये ईश्वर दान होता है। पिता जो होते हैं ईश्वर दान करते हैं और वर पक्ष को चाहिए इस ईश्वर को मंदिर का जगह दे। और यदि सब लोग इस ईश्वर रूपी कन्या को यदि मंदिर का जगह देने लग जाए तो ये धरती हमारा जरूर स्वर्ग बनेगा और ये इतनी सारी जो समस्याएं आती हैं हमारे समाज में वह नहीं होना होगा।